Hello friends, Bagdwa S B के mathematics यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब और अन्य फ्रेंड के साथ शेयर करें। हाय गाइस, आज हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो है होमोजीनियस फंक्शन। जो हमारा टॉपिक है IIT JAMS, X group, TGT, PGT, first grade, second grade, इसके अलावा ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम से संबंधित होमोजीनियस फंक्शन में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्क्रीन पे सबसे पहले हम देखेंगे होमोजीनियस फंक्शन होता क्या है। सबसे पहले जब भी हम डिफरेंशियल इक्वेशन को हल करते हैं तो हमारे पास कुछ मेथड होते हैं, उनमें से होमोजीनियस फंक्शन भी एक मेथड होता है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि होमोजीनियस फंक्शन को ही अप्लाई करना है? तो इसके लिए हमारे पास जो फ्रेंड्स फंक्शन होता है, दो चर राशि के बीच में फंक्शन होगा। जैसे मान लो कि x और y के बीच में आपको कोई डिफरेंशियल इक्वेशन दी होगी, उसको जब हम सॉल्यूशन करेंगे तो हमारे पास बनेगा x की n f x y y, ये एक इक्वेशन बनेगी। या फिर friends x comma y, y की n f x upon में y। इस कंडीशन में जब हमें अप्लाई करते हैं तो हमारे पास होमोजीनियस फंक्शन जो है वो शामिल होता है, समघातीय फलन हिंदी में बोलते हैं, वो हमें प्राप्त होगा। यहाँ x की n या y की n का मतलब होगा पावर, जितनी यहाँ n की वैल्यू होगी उतनी ही घात का समघात फलन प्राप्त होगा। फ्रेंड्स जब हम x या y को कॉमन निकालेंगे तो दोनों की जो टर्म आएगी वो y upon x या x upon y के अंदर फंक्शन बनेगा, जिससे हमें ये पता चल जाएगा कि इसको हम होमोजीनियस फंक्शन से सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके पास x plus y, x plus y d y d x equal to x minus y किस घात का समघातीय फलन है? इस तरह का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। ऑप्शन आपके सामने है, क्या ये शून्य घात का है या ये एक है या दो या कितने घात का फंक्शन है। तो सॉल्यूशन देखते हैं फ्रेंड्स। सॉल्यूशन में हमें क्या करना है, सबसे पहले dy D x में जो इक्वेशन दे रखी है, ये हमारे पास इक्वेशन थी two x minus y upon x plus में वाई, अलग अलग कर देंगे इसको। उसके बाद ये हमारा फंक्शन होता है एक्स वाई के अंदर, ये वाला फंक्शन सेम है। अब हम फ्रेंड्स यहाँ से क्या करते हैं, जैसे ही x common लोगे, यहाँ से x आपने कॉमन निकाला तो दो y अपॉन माइनस एक्स हो जाएगा, और इधर से भी x common निकालोगे तो one plus y upon x, ये x से x इससे कैंसिल आउट होगा, मतलब हमारे पास क्या बनेगी, x की पावर जीरो बनेगी। इसका मतलब n की वैल्यू कितनी आएगी फ्रेंड्स, जीरो आएगी। तो ये किस घात का समघात फलन है, जीरो घात का समघात फलन होगा, क्योंकि हमारे पास x two x mine two minus y upon में x one plus y upon x और यहाँ भी y अपॉन में x, ये x x cancel out हो जाएगी, कैंसिल आउट हो जाए तब ऐसे समझना ये जीरो घात का, क्योंकि n की वैल्यू जीरो आएगी और यहाँ आप देख रहे होंगे y अपॉन एक्स में भी मान शो हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे फ्रेंड्स, इससे मिलता जुलता क्वेश्चन है d by d x equal x square y square upon x y plus में एक्स स्क्वायर वाई। तो इसको जैसे ही सॉल्यूशन करोगे फ्रेंड्स, यहाँ से हम एक्स स्क्वायर की टर्म कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा वन और वाई अपॉन में एक्स की स्क्वायर, और यहाँ से बटा वाली संख्या में से आप only for x square common लोगे तो यहाँ से आपका बचेगा वन और इधर बच जाएगा वाई बटा में एक्स। तो यहाँ से आप देख रहे होंगे ऊपर भी एक्स स्क्वायर है, बटा में भी एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट, यहाँ भी एन का मान कितना आया फ्रेंड्स, जीरो आएगा, जीरो आएगा, जिससे इसका भी समघात जो फलन होगा वो शून्य घात का होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरह का भी पूछा जा सकता है, डिफरेंशियल इक्वेशन, इसको सॉल्यूशन करना है friends. X d by d x equal y minus x tan y upon में एक्स, ये हमारे पास फंक्शन दे रखा है। सबसे पहले फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इसमें डी वाई डी एक्स को अलग करेंगे। डी वाई डी एक्स को अलग करोगे तो ये वाला मान निकलने वाला है, यहाँ से डी वाई डी एक्स को अलग कर लेना है। उसके बाद वैल्यू क्या पुट करनी है, y बराबर we x put करना है, और उसके बाद इसका अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा friends d y d x v वैसे का वैसा x d y d x. अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसके अंदर डी वाई डी एक्स की जगह ये वाला मान पुट कर देंगे। जैसे ही फ्रेंड्स ये आप इसको मान पुट करते हैं, इसमें क्या करना है फ्रेंड्स, आपको डी वाई डी एक्स का मान पुट करेंगे आप तो आपके पास इक्वेशन बनेगी y plus x d y d x equal कितना मान दिया हुआ था हमारे पास, जैसे ही हम v plus x, क्योंकि y बराबर we x है तो y बटा में x क्या हो जाएगा, v हो जाएगा, तो ये टर्म सारी v में आ जाएगी फ्रेंड्स, v tan v। यहां से हम क्या करेंगे friends, x d y d x को अलग करेंगे तो d y d x equal बनेगा टेन we, और इक्वल क्या बनेगा हमारे पास, यहाँ बचेगा friends minus d x upon में एक्स। अब इसका क्या कर देना है, इंटीग्रेशन करेंगे तो टेन we का क्या होता है फ्रेंड्स, टेन we का डायरेक्टली हम करते हैं तो इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये कोट we हो जाएगा, और कोट we का क्या होता है, लॉग साइन we.
और ये आप देख रहे होंगे ये बनेगा माइनस log x plus में log c, ये बन गया फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, log sin v वैसे का वैसा, इसको हम प्रॉपर्टी होती है log में नेगेटिव की संख्या होती है तो बटा में लिख देते हैं, तो ये वाली टर्म जो फ्रेंड्स बनेगी log c बटा में x। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, वापिस v की जगह क्या पुट कर देना है, log से log कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास ये जो आंसर बनेगा वो बनेगा sine v, sine v equal c upon में x, वापिस v का, v का मान क्या आएगा y अपॉन x, तो आंसर आएगा साइन y बटा x इक्वल c अपॉन में x हमारा क्या बनेगा फ्रेंड्स, इसका सॉल्यूशन बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे डिफरेंशियल इक्वेशन। इस तरह का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, ये थर्ड टाइप का होमोजीनियस क्वेश्चन में से पूछने का तरीका है। डिफरेंशियल इक्वेशन आपको दे रखी है, इसका मान आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है friends, d y d x को अलग करेंगे। dy d x को अलग करोगे, y बराबर क्या पुट करना है we x, और इसका जब अवकलन करोगे dy d x बराबर v plus x d y d x, इसका मान पुट करेंगे। जैसे ही फ्रेंड्स आप इसमें मान पुट करते हो तो आपके पास जो इक्वेशन बनने वाली है वो बनेगी v प्लस में x d y d x equal बनेगा फ्रेंड्स आपके पास v two v minus one, क्योंकि हमने फ्रेंड्स क्या मान रखा है y बराबर v, we x मान रखा है, तो इसमें सब फंक्शन v में आ जाएगा इधर टू we minus one और यह हो जाएगा फ्रेंड्स टू we plus में वन। अब x को अलग कर देना है, v को अलग करोगे। जैसे ही फ्रेंड्स आप v को अलग करते हैं तो ये हमारे पास बनेगा, जो इक्वेशन बनेगी वो बनेगी x d y d x plus में टू we, इसको सॉल्यूशन करोगे तो टू we plus में वन इक्वल जीरो। जैसे ही फ्रेंड्स इसको आप v को अलग करोगे तो ये बनेगा समाकलन टू we plus में टू we, और इधर बनेगा फ्रेंड्स आपके पास टू डी एक्स अपॉन में x इक्वल जीरो। अब इसका आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसको अलग अलग करेंगे, टू we के टू we बटा में जाएगा, two v cancel out, one upon v बचेगा। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर आने वाला है वो आएगा two v plus log v plus में two log x equal log c, constant है बराबर सी आ जाएगा। जैसे ही फ्रेंड्स लॉग की प्रॉपर्टी लगाने के बाद इसका सॉल्यूशन करेंगे तो हमारे पास जो आंसर बचेगा वो बचेगा log we x square बटा में सी इक्वल बचेगा माइनस टू बी। अब फ्रेंड्स हमें क्या करना है वापिस, क्योंकि हमने क्या माना था v बराबर y बराबर we x माना था, तो v का मान वापिस पुट कर देंगे। जैसे ही फ्रेंड्स आप v का वापिस मान पुट करते हैं तो आपके पास जो इक्वेशन बनेगी x y equal c e की माइनस टू वाई अपॉन में एक्स। अब इक्वेशन में क्या दे रखा है, x बराबर वन वाई बराबर वन पुट कीजिए। तो जैसे ही फ्रेंड्स x और y की जगह आप वन वन पुट करोगे तो ये one into one c into minus two गुणा वन अपॉन में वन, तो c का मान आएगा फ्रेंड्स e की पावर टू। यस या नो? वापिस c का मान इक्वेशन में पुट कर दोगे तो फाइनल जो हमारा आंसर आएगा फ्रेंड्स वो आएगा log x y equal e square, sorry यहाँ आएगा फ्रेंड्स टू माइनस टू वाई बटा में एक्स। ये हमारा फाइनल आंसर आएगा, क्योंकि हमें जो वैल्यू दे रखी एक्स और वाई वो इसलिए दे रखी थी ताकि हम c का मान निकाल सकें। c का मान हमारे पास ई स्क्वायर आया, वापस पुट कर देंगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स आज हमने होमोजीनियस फंक्शन को देखा। होमोजीनियस फंक्शन के अंदर तीन प्रकार के क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। तीनों टाइप मैंने आपके साथ शेयर किए। Thanks watching my video. Channel को सब्सक्राइब करें, अन्य फ्रेंड के साथ शेयर करें। Thank you. Next video के साथ फिर मिलेंगे।